मध्य प्रदेश में इस साल विधानसभा चुनाव है और इस चुनावी साल में BJP की हालत पहले से ही खस्ता दिख रही थी। इन सब के बीच अब एक ऐसी घटना सामने आई है जिस पर BJP के लिए अपना बचाव करना काफी मुश्किल हो गया है। आप समझ ही गए होंगे दोस्तों कि मैं किस घटना की बात कर रहा हूं। दरअसल मध्य प्रदेश के सीधी जिले में एक व्यक्ति सिगरेट पीते हुए दूसरे व्यक्ति पर पेशाब कर रहा है। पीड़ित व्यक्ति आदिवासी है और ऐसा घिनौना कृत्य करने वाला सवर्ण हिंदू है। क्या सभ्य समाज में इस तरह की घटना हो सकती है? यह तो कल्पना से परे है। सामान्य शिष्टाचार में लोग ऐसी बात भी नहीं करते हैं, लेकिन एमपी की शिवराज सरकार में ऐसी अमानवीय और शर्मनाक घटना सच में हुई है। कल से सोशल मीडिया पर एमपी का यह वीडियो खूब वायरल हो रहा है, जिसमें एक व्यक्ति दूसरे को प्रताड़ित करने के लिए न केवल उस पर पेशाब कर रहा है बल्कि उसका वीडियो भी बना रहा है। सबसे बड़ी बात यह है कि यह व्यक्ति BJP का सदस्य है, इसीलिए यहां सवाल उठता है कि क्या सत्ता के नशे में इतनी चूर हो गई है BJP? नमस्कार, मैं हूं राजीव। आपको बता दूं कि ऐसी शर्मनाक और अमानवीय हरकत करने वाले आरोपी की पहचान हो गई है। इसका नाम है pravesh shukla, जो BJP के विधायक kedarnath shukla का पूर्व प्रतिनिधि बताया जा रहा है। हालांकि BJP इस बात से इनकार कर रही है कि pravesh shukla का BJP से कोई लेना देना है। BJP तो यहां तक कह रही है कि प्रवेश BJP का सदस्य भी नहीं है, विधायक प्रतिनिधि तो होना दूर की बात है। लेकिन प्रवेश की कई तस्वीरें BJP नेताओं के साथ मिली हैं, जिससे यह तो पता चलता है कि वो BJP का समर्थक है। तस्वीरें आप देख सकते हैं दोस्तों, तमाम तस्वीरें। खैर, इस घटना का वीडियो जैसे ही वायरल हुआ और लोगों ने शिवराज सरकार पर सवाल उठाने शुरू किए तो Shivraj Singh Chauhan ने ट्वीट किया और ट्वीट में उन्होंने क्या कुछ लिखा है जरा देख लीजिए। मेरे संज्ञान में सीधी जिले का एक वायरल वीडियो आया है। मैंने प्रशासन को निर्देश दिए हैं कि अपराधी को गिरफ्तार कर कड़ी से कड़ी कार्रवाई कर एनएसए भी लगाया जाए। और इसके बाद शिवराज सिंह का देर रात एक और वीडियो ट्वीट आया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि अपराधी केवल अपराधी होता है, उसकी कोई जाति, धर्म या पार्टी नहीं होती। सीधी मामले को लेकर मैंने निर्देश दिए हैं, अभियुक्त को ऐसी सजा दी जाएगी जो उदाहरण बने, हम उसे किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ेंगे। शिवराज इस वीडियो में कह रहे हैं कि मानवता को उसने यानी अभियुक्त ने कलंकित किया है, घोर अमानवीय कृत्य किया है, ऐसे अपराध के लिए कठोरतम सजा दी जाए। तो सीएम Shivraj Singh Chauhan का यह कहना ठीक है कि अपराधी की कोई जाति, धर्म या पार्टी नहीं होती, लेकिन सीधी का यह मामला इतना सीधा भी नहीं है दोस्तों कि अपराधी को केवल अपराधी की तरह देखा जाए। यहां अपराधी की जाति, धर्म और पार्टी तीनों मायने रखती है। यहां आरोपी सवर्ण होने की दंभी मानसिकता से ग्रसित दिखाई दे रहा है, तभी तो वो एक आदिवासी पर इस तरह का अत्याचार कर रहा है।
उसमें जाति और धर्म का घमंड साफ दिखाई दे रहा है और यह पहली बार नहीं है कि जब किसी आदिवासी या दलित पर ऐसा अत्याचार हुआ हो। इससे पहले घोड़ी चढ़ने से लेकर मूंछ रखने के नाम पर दलितों को पीटा जाता रहा है। किसी मुसलमान को जबरन बांधकर उसे जय श्री राम बुलवाया जाता है। आदिवासी और दलित महिलाओं का शोषण आम बात है और अक्सर शोषण करने वाले सवर्ण ही होते हैं। तो शिवराज सिंह जी धर्म और जाति को किनारे करने का मासूम तर्क यहां नहीं दे सकते। यही बात पार्टी पर भी लागू होती है। BJP राज में आदिवासियों के खिलाफ हुए अत्याचारों की संख्या लगातार बढ़ी है, यह सब आपने देखा है। सरकार ने फरवरी में राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के जो आंकड़े बताए हैं उसके मुताबिक देश में 2019 में कुल 7,570 मामले दर्ज किए गए थे, जो 2020 में बढ़कर 8,272 हो गए और 2021 में बढ़कर के 8,802 हो गए। ये मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल के तीन सालों का सच है दोस्तों। अभी दो और सालों के आंकड़े आने बाकी हैं और जब ये आंकड़े आएंगे तब पता चलेगा कि BJP आदिवासियों की हितैषी होने का जो दावा करती है वो भी जुमलेबाजी है या उसमें कोई सच्चाई है। सब कुछ सामने आ जाएगा। वैसे pravesh shukla को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन खबर यह भी है कि यह घटना तीन महीने पहले की है। इस बारे में मध्य प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता अब्बास हफीज ने ट्वीट किया है, आदरणीय शिवराज जी, वीडियो के बारे में सीधी के कुछ लोगों का कहना है कि ये प्रकरण तीन महीने पहले का है, लेकिन आपकी कार्यवाही तब हो रही है जब हम कांग्रेस के साथियों ने इसको उठाया। आज तक आपका प्रशासन सो रहा था क्या? अब सवाल यह है दोस्तों कि अगर वाकई ये घटना तीन महीने पहले की है तो इस बारे में सरकार को कोई खबर क्यों नहीं हुई? सवाल यह भी है कि क्या आदिवासियों को प्रताड़ित करने वाली और भी घटनाएं इस राज्य में हो रही होंगी जिन्हें खबरों में आने से रोका, रोक दिया जाता होगा? घटना का वीडियो वायरल होने के बाद तो पुलिस ने कार्रवाई की है, लेकिन इससे पहले पुलिस इतनी बेखबर क्यों थी, यह सवाल भी तो उठता है। वैसे सोशल मीडिया पर अब पीड़ित का एक कथित एफिडेविट भी यानी शपथ पत्र भी वायरल हो रहा है, जिसमें लिखा गया है कि pravesh shukla ने ऐसी कोई भी हरकत नहीं की है। तो क्या pravesh shukla या उसके समर्थकों ने पीड़ित पर कोई दबाव बनाकर उससे ये एफिडेविट यानी कि शपथ पत्र बनवाया, या ये एफिडेविट फर्जी है? अगर फर्जी है तो क्या ये pravesh shukla को बचाने की कोशिश है? इस कोशिश के पीछे कौन लोग हैं? क्या Shivraj Singh Chouhan उसका भी पता लगा पाएंगे या पता लगवाएंगे? इस घटना पर कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने कहा है, एक आदिवासी लड़के पर पेशाब करने वाला यह दरिंदा मध्य प्रदेश में सीधी के भाजपा विधायक kedarnath shukla का प्रतिनिधि pravesh shukla है। ये राक्षस एक दूसरे मनुष्य को अपने से कमतर समझता है। पीड़ित कितना असहाय और सहमा हुआ है, सत्ता का यह नशा उतरेगा जरूर। तो कांग्रेस दावा कर रही है कि BJP की सत्ता का नशा उतरेगा जरूर। अब देखना यह है दोस्तों कि पीएम नरेंद्र मोदी जो अब तक मणिपुर का मां बोलने से बचे हुए हैं, वो क्या मध्य प्रदेश का मां बोल पाएंगे? क्योंकि पिछले हफ्ते ही दो बार एमपी आकर, एक बार भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी और दूसरी बार शहडोल जाकर के मोदी जी ने बहुत बड़ी बड़ी बातें कही हैं, बहुत बड़े बड़े गारंटी दी है उन्होंने। यूसीसी का मुद्दा उन्होंने यहीं छेड़ा है। क्या यूसीसी को लाकर मोदी जी ऐसे अत्याचारों पर रोक लगाने की गारंटी दे सकते हैं? खैर, गारंटी तो दूर की बात है दोस्तों, पहले यह देखना है कि मोदी जी इस घटना की निंदा करते हैं या नहीं। जब BJP ने राष्ट्रपति पद के लिए श्रीमती द्रौपदी मुर्मू को उम्मीदवार बनाया था तो इस बात का खूब ढिंढोरा पीटा गया था कि BJP देश में पहली बार एक आदिवासी महिला को सर्वोच्च पद पर आसीन करना चाहती है। श्रीमती मुर्मू राष्ट्रपति बन भी गईं, लेकिन एक आदिवासी के प्रथम नागरिक होने के बावजूद देश के बाकी आदिवासी किस हाल में हैं, इसका नमूना आप एमपी में देख रहे हैं। वैसे इसी एमपी से दो साल पहले आपको याद होगा कि 15 नवंबर को बिरसा मुंडा की जयंती पर पीएम मोदी ने जनजातीय गौरव दिवस मनाने की शुरुआत की थी। अब हर साल देश में जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है, लेकिन ये केवल एक दिन का प्रहसन हो रहा है दोस्तों, क्योंकि बाकी साल जनजातीय समुदाय और हाशिए के तमाम समुदाय किस हाल में रहते हैं इसका सीधा प्रसारण आपने सीधी से देख लिया है और सीधी ने कहें तो उस, इस प्रसारण को कर दिया है। देश की वास्तविकताओं से फेरे हुए लाल आंखों वाले साहब यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अब सच्चाई को देख ही लेना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार।